बाप बाप होता है, बेटा बेटा होता है, ऐसा बोलकर रावत साहब आपने क्या साबित करा? दस मिनट में घर लखन से खाली करवाया और लखन ने अपने बाप के लिए क्या बोला विद प्रूफ आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। वीडियो फुल वॉच करें।
Hello friends, welcome to my channel dimple vlogs. तो कैसे हो आप सब लोग? एकदम बढ़िया ना, मस्त ना, वेरी गुड। तो जल्दी से इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दो, लाइक कर दो, लाइक कर दो, लाइक करके भर भर के comment करना बिल्कुल ना भूलना।
आप लोग देख ही रहे होंगे मेरा ये वीडियो भी जो है वो वॉइस ओवर ही है, तो सो प्लीज़ आप लोग मैनेज करना। लेकिन मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से जो बोल रही हूँ तो उसमें आप लोगों की भी राय की बहुत ही ज़रूरत है। तो आप लोगों ने देखा होगा अभी इस समय बड़े यूट्यूबर्स पर जो है एक controversy चल रही है, उसमें और भी बड़े Youtuber जो हैं वो कूद पड़े हैं, चाहे फिर वो दो बीबियों वाले रहे हों अरमान मलिक, या फिर रहे हो एक पत्नी वाले विवेक, यानी कि खुशी पंजाबन के हस्बैंड। ये सब लोग टिकटॉक से ही वायरल हुए हुए हैं। तो टिकटॉक को लेकर कह दें कि एक टिकटॉक की वजह से इन लोगों को इतना नेम फेम मिला था। आज विवेक के व्यूज़ बहुत गिर गए हैं, लेकिन controversy में कूदने की इनकी आदत है, दूसरों की controversy में ये कूद पड़े हैं, यानी कि बाप बाप होता है। तो उसकी डेफिनेशन क्या होती है ये बताने के लिए विवेक सामने आए हैं। पहले तो उन्होंने अपनी मदर जी किसी के मुंह से थोड़ा सा बुलवाया, फिर अपनी पत्नी को जो कि अपना हंसते खेलते पता नहीं कौन सी रील जो है वो एंजॉय कर रही थी, लेकिन उनको बीच में ही रोक के इन्होंने एक स्मॉल क्लिप जो है वो रेडी करी, ठीक है जी। पर कोई पूछे इनसे कि आपकी अलग सी controversy जो अरमान मलिक के साथ है वो भी कोई भूला नहीं है। आप अपने छोटे से नन्हे मुन्ने बेबी को छोड़कर रील्स भी बनाते हो, अलग अलग इवेंट्स में भी जाते हो, सब चीज़ें करते हो क्योंकि आपके साथ आपकी फैमिली सपोर्ट है, है ना। लेकिन अरमान मलिक जो है अपनी दो बीवियों के साथ भी कहीं घूमे, लेकिन अपने बच्चों को हमेशा अपनी टीम के साथ ही वो लेकर चलता रहता है, ठीक है। चलिए, ये तो आप लोग जो भी दिखाते हो, जो भी परोसते हो जहाँ पर सोशल मीडिया पर, तो उसी को लेकर जो है पब्लिक बात करती है, क्योंकि ये व्यूअर्स हैं। ये किसी को फैमिली में से अगर चार लोग हैं वो दो लोगों को पसंद करते हैं तो वो उसकी सपोर्ट में बोलेंगे, व्यूअर्स उसी के लिए comment करेंगे, दो उस अलग से करेंगे, ठीक है। बात वही आती है। लेकिन फिलहाल एक बाप और बेटे का जो आमना सामना है और आमने सामने की जो ये लड़ाई है, जो लड़ाई ना होते हुए भी मुझे लगता है कोई मिसअंडरस्टैंडिंग है, या फिर कह दें कि घर की कुछ ऐसी बातें हैं जो कि पब्लिकली सबके सामने नहीं आनी चाहिए थी, वो सबके सामने आने की वजह से ये controversy जो है वो क्रिएट होगी। देखिए, पिताजी ने भी जो है लखन के जो पिताजी हैं उन्होंने भी अपनी छवि जो है, जहाँ कहते हैं इमेज जो है, वो उन्होंने कैसे बनाई, अपनी स्ट्रगल करी है, मेहनत करी है, जो कि सब लोग करते हैं, है ना, एक मुकाम हासिल करते हैं। लेकिन आज जो वो इतने बड़े बिजनेसमैन हैं, बिल्डर्स हैं, लेकिन अपने बच्चों के साथ वो क्या कर रहे हैं, अलग अलग मीटिंग्स में भी वो जाते होंगे, साइट पर भी जाते होंगे। मैं पूछना चाहती हूँ इतने बड़े बिजनेसमैन से कि आपसे भी लोग पूछते होंगे कि आपके घर में ये क्या चल रहा है। जैसे ही यूट्यूब ओपन करते हैं तो आपके घर की जो है सारी व्यथा यहाँ पर कहते हुए पब्लिक नज़र आती है, है ना, आपके अपने बच्चे ही सामने नज़र आ रहे हैं। इवन और तो और जो कि गोलू नाम का ये प्राणी आ, एक मतलब कि प्राणी <laughs> क्या, क्या कहें कि आ, भांजा जी, भांजा भतीजा, भतीजा था वो, भामू का भतीजा है, वो कुछ समय इनके घर पर रहा, लेकिन किस वजह से इनकी आपसी अनबन जो हुई तो वो इनसे साइड हो गया। लेकिन उसने भी अपना एक चैनल बनाया, वो उसके ऊपर मेहनत करने लग गया। वो बहुत ही आ, मतलब कि उसको लगता है कि बहुत सपोर्ट करते हैं उसको लखन और नीतू। तो यहाँ पर अभी कीर्ति ने जो उसकी सपोर्ट में उसके चैनल का लिंक जो है अपने इंस्टाग्राम पर और अपनी कम्युनिटी पर भी दिया, जिसकी वजह से उसने थैंक यू का एक वीडियो भी बनाया। लेकिन मैं अभी अपने मुद्दे से नहीं हट रही हूँ। इन्होंने अपनी फैमिली के बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको फेस वैल्यू दी है, साथ उनके चैनल भी खुलवाए हैं और उनको एक अच्छा खासा बिजनेस कह देना, बिजनेस के पर्पज़ से जहाँ फिर कह दें इनकम के पर्पज़ से काफ़ी अच्छा उनको एक इनकम सोर्स मिल गया, सोर्स ऑफ इनकम मिल गया उनको यहाँ सोशल मीडिया से, ठीक है जी। लेकिन कहीं ना कहीं एक यूट्यूब की वजह से इनके घर परिवार के जो रिश्ते हैं वो ख़राब हो गए। क्या यूट्यूब की वजह से ख़राब हो गए या फिर इनके आपसी मतभेद जो हैं वो कभी ऑफ कैमरा चल रहे थे, लेकिन अब जो एक साल से ऑफ कैमरा चल रहे थे अब निकल कर सामने आ गए हैं। यहाँ पर पाई जो है क्या कह रहे हैं सुनिए ज़रा आप नीतू के बारे में। चलिए, मैंने सोचा था मैं यहाँ पर क्लिप लगाऊंगी लेकिन मैं नहीं लगा सकती क्योंकि हो सकता है ये स्ट्राइक स्ट्राइक खेल ले, है ना। तो मैं अपने चैनल को थोड़ा सेव लेकर ही चल रही हूँ। तो उसके लिए क्या है कि मैं आप लोगों को बता ही दूँगी कि पाई का कहना है कि कुछ लोग जो है शादी के बाद बदल जाते हैं, तो ऐसा वो नीतू के बारे में ही बोल रहे हैं। तो उनका कहना है कि भामू का भी सैंडी में जो कूट कूट कर संस्कार जो है उसकी माँ ने भरे हैं, मतलब नीतू को उसकी माँ ने संस्कार नहीं दिए। वहाँ पर पाई ने जो है नीतू की बहन के ऊपर भी, उनके करेक्टर के ऊपर भी बात की है, जो कि बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। तो पाई से कहना चाहती हूँ कि आप एक बड़े बिजनेस हो, हो, मैन होने के साथ साथ आप एक पिता भी हो, पिता होने के साथ साथ आप एक बेटी के भी पिता हो, तो आप किसी भी लड़की के करेक्टर पर बात नहीं कर सकते, है ना। तो ये जो है बात गलत है। लेकिन ये जो टिकटॉक फैमिली है, हाँ जी टिकटॉक बैन हो चुका है जहाँ इंडिया में, लेकिन वो वापस से सब लोगों को नेम फेम मिल गया यूट्यूब से, है ना।
लेकिन यूट्यूब ने इनके रिश्ते ख़राब किए या फिर ऑफ कैमरा इनके रिश्ते ख़राब हो चुके थे, लेकिन अब आपके सामने जो है सोशल मीडिया के थ्रू वो जो रंजिश अंदर ही अंदर चल रही थी वो निकल कर सामने आ गई है, है ना। लेकिन ये भी एक पिता का ही जिगरा होगा जिसने अपने बेटे से 10 मिनट में ही घर खाली करवा लिया। तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हो, सजेशन ज़रूर देना कि अगर एक पिता ने अपने बेटे को बोला बाप बाप होता है, 10 मिनट में मेरा घर खाली करो, और आगे बेटा जो अभी यूएसए से आया है, आते उसने बोला मैं ग्रेटर नोएडा में घर लेना चाहता हूँ, तो चाहे वो रेंटेड हाउस उसको मिल जाए, चाहे वो खुद का अपना घर खरीद ले। लेकिन एक पिता अपने जिगर के टुकड़े को जिसने कि उसको टाइम नहीं दिया एक या दो दिन का, उसने बोला 10 मिनट में मुझे अपना घर खाली चाहिए। तो ये ऐसे एक पिता कैसे कर सकता है? तो ये तो फिर जिद्दबाजी हो गई अपने ही बच्चों के साथ, है ना। तो वही बातें हैं, वहाँ पर लखन ने भी ये चीज़ जो है क्लियर कर दी कि अगर मैं अपने पिता के लिए, अपने बाप के लिए, पिता वर्ड नहीं बोला उसने, बाप वर्ड यूज़ किया है वहाँ पर। मैं स्क्रीनशॉट जो है वो लगा दूंगी थंबनेल पर। तो उसने बोला है कि मैं अपने बाप के लिए अगर एक वीडियो बना दूं, है ना, तो बना दूं क्या, एक वीडियो में भी सब कुछ क्लियर करना चाहूँ ना तो वीडियो भी कम पड़ जाए। मतलब इतनी बातें हैं, वो अपने पिता की असलियत जो है वो दुनिया के सामने नहीं अभी लाना चाहता। तो उसके मतलब यही है कि कहीं ना कहीं अंदर से बच्चे बहुत टूट गए हैं, तो ही उन्होंने ये स्टेप उठाया कि हमें हमें अब जो है अपने पेरेंट्स से अलग रहना है। तो ये तो सदियों से चलता आया है कि लोग अपने पेरेंट्स से अलग रहते भी हैं, है ना, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। आपके छोटे बेटे के साथ बन रही है तो आप उसके साथ रह रहे हो, है ना। लेकिन कहीं ना कहीं लोगों के ऐसे भी कमेंट्स मेरे पास आए हैं कि जो इतना बड़ा अंपायर खड़ा कर सकता है पिता, और भामो एक अच्छी हाउस वाइफ है जिसने अपने बच्चों को इतने अच्छे संस्कार भी दिए हैं, क्या हो गया उनकी अकल को, उनकी अकल पर क्या ऐसे लग रहा है कि किसी ने जैसे कब्जा कर लिया हो। तो ये आज के ज़माने में भी क्या ये पॉसिबल है ऐसी बातें कहना या सोचना, है ना। तो वो थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा था, है ना, कि सच्ची बात है ये तो कि एक इतने बड़े अंपायर का मालिक जो है वो अपने बच्चों के लिए ही कोई ढंग का डिसीजन ना ले पाया, अपनी ही छवि जो है वो अपने खुद के ही बोलबानी से, अपने वर्ड से जो है खुद ही धूमिल कर रहा है, लेकिन ब्लेम जो है वो अपने बच्चों को कर रहा है। यहाँ पर पेरेंट्स और बच्चे, मतलब ऑडियंस कहीं ना कहीं कंफ्यूज है कि वो किसको सही कहें, वो किसको गलत कहें, ठीक है। तो ऑडियंस भी जो है वो बट गई है, वो बाप बेटे में मतलब कंपटीशन नहीं करवाना चाहती, वो बस यही चाहती हैं ऑडियंस कि आप लोग जो है अपनी फैमिली का जो भी मैटर है आपका, आप अपने घर पर ही सॉर्ट आउट करें, क्योंकि नहीं तो ये विवेक चौधरी जो है तो भाई जिनके चैनल अब जो है पिट चुके हैं और वो उनके चैनल से उनके खर्चे वर्चे नहीं चल रहे हैं, सो वो ऐसे ही लोग जो हैं उठ उठ कर आएंगे और controversy जो है उसको ख़त्म होने ही नहीं देंगे, आग में घी का काम करेंगे। तो ये विवेक जैसे भी निकल कर सामने आएंगे ही। और वहाँ पर पता नहीं विवेक ने ये चीज़ क्यों ये बात करी कि मैंने फेस वैल्यू बताई थी, मैंने टिकटॉक के बारे में बताया था, मैंने ये सब चीज़ें करी थी, अब वो मैं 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 करने लग गया है। लेकिन पता नहीं कितने लोगों को लखन ने भी एक फ़ोटो वगैरह क्लिक करा के जहाँ उनके चैनल को प्रमोट करके कितना कुछ किया होगा। लखन ने ऐसा किया है। अभी भी रिसेंट जो है controversy पारस ठकराल की कह लें कि वो चल रही थी उनकी शादी को लेकर, तो स्नेहा के साथ अभी उसने यूएस जाने से पहले जो है पिक वगैरह क्लिक करवाई है स्नेहा के बारे में उसने बोला है। लेकिन यहाँ पर मेरे को नहीं लगता लखन ने कुछ भी किसी को ये बोला कि मैंने भी तो लोगों को जो है प्रमोट किया है। तो ये चीज़ें नहीं कहने करने वाली होती, ये सब आप पे डिपेंड करता है कि आपको अगर किसी को प्रमोट करना है या नहीं करना। लेकिन फ़िलहाल तो यही है कि आप छोटे Youtuber से भी देख सीख सकते हो, लेकिन पारस ठकराल भी कोई छोटे Youtuber नहीं है। लेकिन हाँ, अगर देखा जाए तो इनके अकॉर्डिंग अगर उनके सब्सक्राइबर हैं तो वो, वो काफ़ी कम है, है ना। तो वहाँ पर स्नेहा और पारस ठकराल से अगर कोई सीख ले सकते हैं तो यही कि उनकी controversy को हवा नहीं दी गई, जहाँ उनकी फैमिली ने वो चीज़ें जो हैं बढ़ चढ़ कर सबके सामने उछाली नहीं है। शुरुआत हुई थी लेकिन वहीं दब गई थी, ठीक है। एक हफ्ते के बाद कोई उनके ऊपर कोई वीडियोस नहीं बन रहे थे, कोई रिएक्शन नहीं हो रहे थे, कुछ नहीं हो रहा था। लेकिन यहाँ पर एक पिता और एक बेटे का मामला है, बहू और सास का मामला होता तो कहते हैं ना ये तो सदियों से चला आ रहा है, लेकिन बे, बेटे और बाप के बीच में ये सब, यहाँ पर संस्कार जो है माँ ने ही कूट कूट कर भरे हैं और अब माँ को ही अपने पालन पोषण पर जो है शक होने लग गया है। तो ये मतलब हो क्या रहा है, तो कहते हैं ना कलयुग में सब कुछ पॉसिबल है। तो कैसा लगा मेरा अभी का वीडियो, आप अपनी राय जो है comment सेक्शन में ज़रूर देना। तो मिलती हूँ एक अच्छे से वीडियो के साथ, जब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, अपने अपनों का ख्याल रखें, क्योंकि आप हो तो हम हैं।